आज बिहार सरकार ने भी रात मैंने सुना है सुबह छः बजे कि एक रुपया उन्होंने भी एक्साइज कम किया है ड्यूटी में। एक्साइज ड्यूटी के बाद वैट लगाती है सरकार, चाहे देश में सब जगह। आदरणीय नीतीश कुमार जी को तो और घटाना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं घटाएँगे तो आखिर जनता आपको चुनी क्यों है? आदरणीय नरेंद्र मोदी से आग्रह करूँगा, क्रूड वाला कीमत कम है, आप एक हिमाचल हारे हैं तो इस घटाए हैं, यूपी हारिएगा तो कांग्रेस पार्टी इसको फिर से पुराने रेट पर चुकी, इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड वाला कीमत अधिक नहीं है।
बीते दिनों केंद्र सरकार ने पेट्रोल व डीजल के दामों में कटौती कर पूरे देशवासियों को एक सौगात दिया है और उस पर कांग्रेस के विधायक दल के नेता है अजीत शर्मा, उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया रखी है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जब 2014 में यूपीए की सरकार थी तो पेट्रोल और डीजल की दामों पर काफ़ी कम एक्साइज ड्यूटी लिया जाता था। आपको पहले सुनवाते हैं क्या कुछ कह रहे हैं अजीत शर्मा।
देखिए ऐसा है, इतने दिनों तक तो उनके शुद्ध नहीं गई कम करने का। आप 2014 में चले जाइए, यूपी की गवर्नमेंट थी, उस समय आपका पेट्रोल का कीमत था इकहत्तर रुपये के आसपास और डीजल की कीमत थी पचपन रुपये के आसपास। उस समय क्रूड ऑयल की कीमत इंटरनेशनल मार्केट में 105 डॉलर से अधिक था, तब ये रेट था। आपके जब से 2014 के बाद भारतीय जनता पार्टी के आदरणीय नरेंद्र मोदी जी बने हैं, उस समय तैंतालीस डॉलर प्रति बैरल हो गया था, धीरे धीरे घटते हुए फिर अभी आज के तारीख में इक्यासी रुपये के आसपास, आज का पचासी रुपये के आसपास, पचासी डॉलर प्रति बैरल के आसपास है। और तब जाके इन्होंने क्या बिक्री हो रहा था, और यूपीए के गवर्नमेंट में एक्साइज अगर आप लेंगे तो पेट्रोल का नौ रुपये अड़तालीस पैसा था, डीजल का तीन रुपये छप्पन पैसा एक्साइज ड्यूटी था। और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के टाइम में क्या था, एक्साइज था बत्तीस रुपये नब्बे पैसे, उसमें उन्होंने पाँच रुपये घटाए हैं, तो आज भी सत्ताईस रुपये नब्बे पैसे एक्साइज ड्यूटी पेट्रोल पे है। डीजल में इकतीस रुपये अस्सी पैसे था, उन्होंने दस रुपये घटाया है एक्साइज ड्यूटी पर, तो इक्कीस पॉइंट एट्टी रुपीज़ आज भी एक्साइज ड्यूटी है। आप चले जाइए यूपीए गवर्नमेंट में एक्साइज ड्यूटी क्या था, पेट्रोल पर नौ पॉइंट अड़तालीस पैसे थे, नौ रुपये अड़तालीस पैसे पेट्रोल पे, और डीजल पे मात्र तीन रुपये छप्पन पैसे। कितने एक्साइज ड्यूटी में ग्रोथ हुआ। उसके बाद उसी आधार पर आपको देखिए आज क्यों घटाया गया, इसको सोचने की बात है। जब हिमाचल में चार सीट भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस से हार गई और कांग्रेस सीट जीत गई, सीधा उन्होंने देखा कि महँगाई चरम सीमा पर है तो Petrol-Diesel का कीमत घटाया। अभी भी मैं आपको बताऊँगा, आपके माध्यम से सभी जनता को आग्रह करूँगा, आप यूपी में, उत्तर प्रदेश में अगर आप भारतीय जनता पार्टी को हराते हैं तो फिर वही पुराना रेट इकहत्तर रुपया के आसपास पेट्रोल और पचपन से छप्पन रुपया के आसपास डीजल जनता को मिलने लगेगा। क्योंकि रेट्स तो क्रूड, क्रूड ऑयल का बढ़ा नहीं है, क्रूड ऑयल का रेट घटा है चौदह के बाद, लेकिन आप लोग टैक्सेस बढ़ाते हैं। आज बिहार सरकार ने भी रात मैंने सुना है सुबह छः बजे कि एक रुपया उन्होंने भी एक्साइज कम किया है ड्यूटी में। एक्साइज ड्यूटी के बाद वैट लगाती है सरकार, चाहे देश में सब जगह। आदरणीय नीतीश कुमार जी को तो और घटाना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं घटाएँगे तो आखिर जनता आपको चुनी क्यों है? मैं आदरणीय नरेंद्र मोदी से आग्रह करूँगा, क्रूड वाला कीमत कम है, आप एक हिमाचल हारे हैं तो इस घटाए हैं, यूपी हारिएगा तो कांग्रेस पार्टी इसको फिर से पुराने रेट पर चुकी, इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड वाला कीमत अधिक नहीं है।
तो आपने सुना अजीत शर्मा को, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि 2014 में काफ़ी कम क्रूड ऑयल के दाम थे और साथ ही साथ एक्साइज ड्यूटी भी काफ़ी कम लिया जाता था उस वक्त। उसके मुकाबले इस वक्त केंद्र सरकार काफ़ी ज़्यादा एक्साइज ड्यूटी ली जाती है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि हिमाचल प्रदेश में चार सीटें हार चुकी है भाजपा सरकार और उसी का ये प्रतिक्रिया है कि चार सीटें हारने के बाद भाजपा को यह लग रहा है कि महँगाई काफ़ी बढ़ गई है और उसी को मद्देनज़र रखते हुए भाजपा सरकार ने यह निर्णय लिया पेट्रोल व डीजल के दामों को कम करने का। साथ ही साथ अजीत शर्मा ने यह भी कहा है कि अगले साल यूपी में चुनाव है और अगर कांग्रेस यूपी में अपनी सरकार बना लेती है तो यूपी वासियों को पेट्रोल व डीजल के दामों में काफ़ी कम किया जाएगा, यूपी वासियों को भी सौगात दिया जाएगा। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि बिहार सरकार ने भी पेट्रोल व डीजल के दामों पर वैट कम किया है, यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स जो लगाया जाता था उस पर कटौती की गई है। अगर ऐसे देखा जाए तो इस वक्त बिहार में छः रुपये तीस पैसे पेट्रोल के दामों में कटौती की है, यानी कि बिहार सरकार ने पेट्रोल में एक रुपये तीस पैसे कम किया है और साथ ही साथ डीजल में एक रुपये नब्बे पैसे कम किया गया है, यानी कि डीजल ग्यारह रुपये नब्बे पैसे कम किए गए हैं। ऐसे में कांग्रेस सरकार लगातार आक्रामक दिख रही है, तो इस पर भाजपा क्या अपनी प्रतिक्रिया रखती है ये देखने को रहेगा। तब तक के लिए आप बने रहे Headlines Bihar के साथ। आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।